Nainital, जिसको हम सिटी ऑफ लेक्स के नाम से, झीलों का शहर के नाम से भी जानते हैं, ये उत्तराखंड के एक प्रमुख प्लेस है, जिसमें उत्तराखंड राज्य का हाई कोर्ट भी है, उच्च न्यायालय भी है और ये दिल्ली से मात्र 300 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यहाँ पर प्रकृति का अभूतपूर्व सौंदर्य है कि चारों तरफ ऊंची ऊंची पहाड़ों के बीच में एक लेक है जिसमें लोग बोटिंग करते रहते हैं और पास में माल रोड है जहाँ पर लोग शॉपिंग करते रहते हैं। वहाँ की शाम अपनी अजीबो गरीब होती है, रात्रि में उसका सौंदर्य देखते ही बनता है। जैसे किसी दुल्हन को श्रृंगार में सजा दिया है वो, इसी तरह रात्रि का झील का जो सौंदर्य है वो अपने आप में एक अप्रतिम होता है। वहाँ पर ठहरने के लिए four star five star range के होटल्स होते हैं, जिसमें मनु महारानी है, बलराम पैलेस है, आरिफ कैसल है और इसके अलावा विक्रम विंटेज है। बहुत सारे अच्छे होटल्स हैं, क्लासिक दी मॉल है, जहाँ पर आदमी कंफर्टेबली इंजॉय स्टे एंजॉय कर सकता है। शाम के लिए वहाँ पर अच्छे खासे रेस्टोरेंट्स हैं जिसमें आप अच्छा सा खाना वेज नॉन वेज आपको अवेलेबल हो सकता है। बहुत सारी फिल्म्स की शूटिंग यहाँ हुई है, जैसे कटी पतंग है, बहुत सारी शूटिंग्स, भीगी रात है, बहुत सारी शूटिंग्स यहाँ पहले प्राण की शूटिंग्स होती थी, राजेश खन्ना की शूटिंग्स होती थी, बहुत सारी शूटिंग्स यहाँ पर। प्रकृति का एक मनोरम दृश्य होने के नाते यहाँ पर सौंदर्य चारों तरफ बिखरा पड़ा हुआ है। तो यहाँ पर जो आसपास जगह है घूमने की, वो जैसे ही आपका हनुमान गढ़ी है पास में, वहाँ पर लोग हनुमान जी के मंदिर में जाते हैं। पास में एक भीमताल जगह है जहाँ पर उससे भी बड़ा ताल है, जहाँ पर लोग बोटिंग करते हैं। <clears throat> उसकी क्लाइमेट थोड़ी सी Nainital से हॉट होती है, बट अपने आप में चारों तरफ झीलें हैं, जिसमें आप सप्त ताल भी है, नौकुचिया ताल भी है और सूखा ताल भी है। तो चारों तरफ झीलों का एक वो बना हुआ है, रेंज बनी हुई है। साथ में करीब पचास साठ किलोमीटर कॉर्बेट नेशनल पार्क है, जो पूरा वर्ल्ड वाइड जिसे लोग जानते हैं। वहाँ भी रहने के लिए बहुत सारे फाइव स्टार होटलों की रेंज आ चुकी है, जिसमें आप पाँच सात हज़ार रुपये के कमरे लेकर आराम से रात्रि बिता सकते हैं। वेडिंग प्लेसेस भी होते हैं वहाँ पर, तो बहुत सारी चीज़ें आप वहाँ एंजॉय कर सकते हैं। कुमायूं का एक सबसे इम्पोर्टेंट प्लेस जो है ना, वो Nainital ही है। पास में अगर आप पचास किलोमीटर जाते हैं तो आपको रानीखेत मिलेगा। रानीखेत से हिमालय की पूरी रेंज दिखती है। इसके अलावा अल्मोड़ा है, वहाँ भी काफ़ी लोगों ने विजिट किया, महात्मा गांधी ने, सुभाष चंद्र ने, कई लोगों ने विजिट किया हुआ है और वो भी अपने आप में एक बहुत अच्छा शहर माना जाता है। इसके अलावा कौसानी है, वहाँ से Nainital से करीब सौ किलोमीटर दूर, जहाँ पर प्रकृति का सूर्योदय और सूर्यास्त बहुत अच्छा दिखता है। वहाँ भी महात्मा गांधी जी ने अपना एक आश्रम बनाया हुआ है। तो उत्तराखंड की जो देवभूमि है, उसकी रेंज में अपने आप में एक क्लासिक सिटी है, उत्तराखंड जयते।